नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं आपके BSc 5th semester के यूनिट 5 का, botany का पेपर फर्स्ट का, मूवमेंट इन प्लांट्स। बेसिकली आपको दो ही नाम दिया गया, स्पॉन्टेनियस एंड पैराटोनिक मूवमेंट। उसमें भी आपको डिटेल पढ़ना है, वो जस्ट आपको दो नाम दे दिया गया है, उसमें आपको डिटेल पढ़ना है, ठीक है, उसको हम देखेंगे। और मैंने पेपर एनालाइज किया गया है तो इससे क्वेश्चन नहीं पूछा गया, तो इस बार चांसेस हैं कि यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। दो ही तीन पेपर मैंने एनालाइज किए हैं, लेकिन वहाँ पे इससे क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, ठीक है। इसके अलग वाले पार्ट जो सीड डारमेंसी है, फाइटो, फाइटोक्रोम्स है, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। तो मूवमेंट्स इन प्लांट की बात करें तो प्लांट का मूवमेंट क्या होता है? प्लांट चलते हैं? नहीं, प्लांट चलते नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे एल्गी वगैरह होते हैं जो जिनकी पूरी बॉडी भी मूव करती है। तो प्लांट का मूवमेंट किस तरीके से होता है, इसमें हम बेसिकली वही पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे ह्यूमन क्या है कि अपने दो पैरों से बाइपीडल लोकोमोशन करके अपने दोनों पैरों से इस तरीके से यहाँ से यहाँ पे पहुँच जाता है, लेकिन प्लांट क्या है, इस तरीके का मूवमेंट नहीं शो करते हैं। तो फिर प्लांट कैसे चलते हैं, प्लांट कम्युनिकेशन कैसे करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में इसमें हम पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं। मूवमेंट इन प्लांट की बात की जाए तो पार्ट्स ऑफ द प्लांट, ठीक है, कुछ प्लांट के पार्ट होते हैं जैसे उनके रूट, ठीक है, रूट, उनके लीफ, उनके स्टेम्स कैपेबल होते हैं मूवमेंट में। अगर पूरा प्लांट नहीं चलता तो रूट क्या होता है, रूट इस तरीके से नीचे की तरफ बढ़ता है, स्टेम आगे की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। अभी आप देखेंगे, ये मेरे बताने का मतलब नहीं है, वो, वो कॉन्टिन्यूसली इनके स्टेम, रूट, लीव्स मूव करते रहते हैं, ठीक है। The movement in plant mostly seen in किस फॉर्म में देखा जाता है, बेंडिंग, इस तरीके से प्लांट या यहाँ बेंड हो गया है, बेंडिंग में, टर्निंग, ठीक है। टेंड्रिल आपने देखा होगा, टेंड्रिल इस तरीके से पाए जाते हैं, इस तरीके से वो मुड़ते हैं, टेंड्रिल। ट्विस्टिंग, ट्विस्ट करने में इस तरीके से ट्विस्टिंग में हेल्प करेंगे, ठीक है। इलांगेशन ऑफ प्लांट पार्ट, किसी प्लांट पार्ट का बढ़ना, ये सब क्या है, इनका मूवमेंट का प्रोसेस है। अब ये मूवमेंट बेसिकली दो तरीके के होते हैं, जो आपके सिलेबस में नाम दिया है that is autonomic and paratonic. Autonomic को और स्पॉन्टेनियस मूवमेंट कहते हैं, प्लांट मूवमेंट हम पढ़ रहे हैं तो ऑटोनॉमिक को स्पॉन्टेनियस और इंड्यूस्ड मूवमेंट कहते हैं। फर्दर इनकी, अ, क्या है, कैटेगराइज इनको किया गया है। जैसे स्पॉन्टेनियस या ऑटोनॉमिक मूवमेंट की अगर मैं बात करूं तो इनको तीन बेसिक पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक है मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन का, कैसे यहाँ पे पूरी बॉडी लोकोमोट करेगी। दूसरा है ग्रोथ एंड कर्वेचर, मतलब ये लंबाई में बढ़ेंगे और इस तरीके से कर्वेचर बनाएंगे, और वेरिएशन मूवमेंट, ठीक है। उसमें से भी जो ग्रोथ एंड कर्वेचर वाला पार्ट है उसको दो में डिवाइड किया गया है, न्यूटेशन मूवमेंट और नेस्टिक मूवमेंट। जब पढ़ेंगे तभी आप जान पाएंगे, विथ डायग्राम यहाँ आपको पूरी चीज़ें दिखाई गई हैं। एंड्यूस्ड की बात करें तो एंड्यूस्ड को हम पैराटोनिक मूवमेंट कहते हैं। इसको बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। ट्रॉपिक मूवमेंट, ट्रॉपिक आपने बार बार पढ़ा है, जब मैंने हार्मोन पढ़ाया है तो वहाँ पे आपको ट्रॉपिक मूवमेंट पहले ही हार्मोन में हमने पढ़ा है, ठीक है। तो ऑक्सिन में ही हमने ट्रॉपिक मूवमेंट पढ़ा। तो ट्रॉपिक मूवमेंट क्या होता है उसको देखें, कई तरीके का हो सकता है, जियोट्रॉपिज्म, फोटोट्रॉपिज्म, ग्रेविटी की से की वजह से घुमाव, ठीक है, मूवमेंट, फोट और लाइट की वजह से मूवमेंट, पानी की वजह से हाइड्रोट्रॉपिज्म, केमिकल की वजह से कीमोट्रॉपिज्म, टेम्परेचर की वजह से थिग्मोट्रॉपिज्म। जिस भी फैक्टर की वजह से मूवमेंट होगा प्लांट में, ट्रॉपिज्म उसी टाइप का हो जाएगा, चाहे वो ग्रेविटी हो, चाहे वो लाइट हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो केमिकल हो, चाहे वो टेम्परेचर हो, ठीक। टैक्टिक मूवमेंट क्या होते हैं? टैक्टिक मूवमेंट भी लाइट, केमिकल और टेम्परेचर के बेसिस पे होते हैं, इसी वजह से उनको फोटोटैक्टिक, कीमोटैक्टिक और थर्मोटैक्टिक कहा जाता है। नेस्टिक मूवमेंट की अगर बात की जाए तो नेस्टिक मूवमेंट भी तीन टाइप के हैं, निक्टीनेस्टिक, कीमोनेस्टिक और सीस्मोनेस्टिक। सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे, तो चलिए एक एक करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे वही बात फिर से कही गई कि the movements of higher plant, मतलब जो बड़े प्लांट हैं उनमें बेसिकली बेंडिंग, ट्विस्टिंग, इलोंगेशन देखा जाता है। दो तरीके का मूवमेंट होता है, स्पॉन्टेनियस और इंड्यूस्ड। स्पॉन्टेनियस या ऑटोनॉमिक मूवमेंट हम क्यों कह रहे हैं? स्पॉन्टेनियस मूवमेंट को हम ऑटोनॉमिक मूवमेंट भी कहते हैं, क्यों कह रहे हैं हम? या पैराटोनिक इंड्यूस्ड या पैराटोनिक मूवमेंट क्यों कह रहे हैं? तो स्पॉन्टेनियस का मतलब ही होता है सहज गति से, मतलब कोई आपको कुछ बाहर से कोई चीज़ करना ना पड़े और वो चीज़ हो जाए, नेचुरली हो जाए, ठीक है। तो ऐसे मूवमेंट को स्पॉन्टेनियस मूवमेंट कहते हैं। There are other plant movement which take place spontaneously without external stimuli. जो इसका मेन चीज़ है कि इसमें आपको बाहर से कोई चीज़ देनी नहीं पड़ेगी, ये जस्ट हो जाएगा, ठीक है। These movements are described spontaneous और ऑटोनॉमिक मूवमेंट। इंड्यूस्ड का मतलब होता है किसी चीज़ को इंड्यूस करना, प्रेरित करना, ठीक है। मतलब यहाँ कुछ बाहर से आपको एक्सटर्नली देना पड़ेगा। कुछ जो प्लांट होते हैं movement cause by response to certain stimuli, उनको बाहर से स्टिमुलाई देना पड़ेगा, and they are said to be induced और plant movement which take place spontaneously without any irritability and sensitivity of protoplasm, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म वगैरह में कोई मूवमेंट इरिटेबिलिटी नहीं होगी और इनको बाहर से कुछ लाइट वगैरह दी जाएगी तब ये मूव करेंगे। तो यहाँ पे अगर बात की जाए ऑटोनॉमिक मूवमेंट तीन तरीके के होते हैं जो ऊपर मैंने आपको डिस्क्राइब किया, मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन, ग्रोथ और ग्रोथ एंड कर्वेचर मूवमेंट और वेरिएशन मूवमेंट, ठीक है। ग्रोथ और कर्वेचर भी दो टाइप के होते हैं, आगे आप पढ़ेंगे। सिमिलरली पैराटोनिक मूवमेंट तीन टाइप के होते हैं, ट्रॉपिक, टैक्टिक, नेस्टिक मूवमेंट्स, ठीक है। इसके भी अलग अलग टाइप हैं, एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे ऑटोनॉमिक और स्पॉन्टेनियस मूवमेंट। तो ऑटोनॉमिक और स्पॉन्टेनियस मूवमेंट की बात करें तो मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन, पहला हम इसमें पढ़ेंगे movement of locomotion. Movement of locomotion क्या होता है, इस तरीके से साइक्लोसिस, मतलब देख रहे हैं ये प्लांट है, इधर से यहाँ मूव कर रहा है, यहाँ मूव कर रहा है, ऑसिलेटरी मूवमेंट, इस तरीके के मूवमेंट को, ये क्लेमाइडोमोनास है, पूरा का पूरा क्लेमाइडोमोनास यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ मूवमेंट कर रहा है। तो इस तरीके के मूवमेंट को मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन, मतलब चला जा रहा है यहाँ पे, ठीक है।
जहाँ पे होल प्लांट बॉडी और an organ or material within the plant cell which occur in response to inherent factor and are free and spontaneous are said to be movement of locomotion, sorry movement of locomotion. जहाँ पे क्या हो, प्लांट की पूरी बॉडी, ठीक है, या प्लांट का कोई ऑर्गन किसी, अ, रिस्पॉन्स में इनहेरेंट हो, मूव करे तो उसको क्या कहते हैं हम, मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन। एग्जाम्पल इसका क्या है, cyclosis, streaming of cytoplasm. Cyclosis क्या है, स्ट्रीमिंग ऑफ साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म का बहाव, ठीक है, स्ट्रीमिंग होना। ऑसिलेटरी मूवमेंट, ठीक है, मूवमेंट ऑसिलेटोरिया क्या है, एक तरीके का एल्गी है, उसका मूवमेंट, ठीक है। मोटिलिटी ऑफ जू स्पोर, जू स्पोर्स की क्या है मोटिलिटी, उनका मूव करना, जू स्पोर्स जो होते हैं प्लांट के उनका मूव करना, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, मूवमेंट ऑफ लोकोमोशन है। और टाइप किसका है, स्पॉन्टेनियस या ऑटोनॉम, सॉरी ऑटोनॉमिक का। फिर आता है growth and curvature movement. Growth and curvature movement यहाँ आप देख रहे होंगे किस तरीके से, कर्वेचर का नाम ही है कर्व का बन जाना, ठीक है, ये नेस्टिक का एग्जाम्पल है, कर्व बन जाना, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, growth and curvature, these movements are brought about by unequal growth और difference, different side of an organ. Unequal growth हो जाना मतलब इस तरीके से बढ़ रहा था और यहाँ ग्रोथ ज़्यादा होने लगे, अनइक्वल ग्रोथ हो गया तो बढ़ गया, अनइक्वल ग्रोथ हो जाए तो इस तरीके से स्वेलिंग हो जाना। ये दो टाइप के होते हैं बेसिकली, न्यूटेशन और नेस्टिक देखा जाता है। न्यूटेशन, नेस्टिक का एग्जांपल आप देख रहे हैं। न्यूटेशन क्या होना, the, the side of the supporting organ that is contact to support grow at slower rate than the opposite side. यहाँ पे क्या हो कि अगर इस तरीके से कोई प्लांट ग्रो कर रहा था, इस तरीके से कोई प्लांट ग्रो कर रहा था और ये आपने साइड में सपोर्ट लगा दिया, ठीक है, तो जो यहाँ सपोर्ट लेकर जो इस तरीके से बढ़ेगा उसकी रेट क्या होगी, बढ़ने की कम होगी, ठीक है, और वो, अ, जिसकी वजह से क्या होगा कि कर्वेचर बन जाएगा, कर्व बन जाएगा, स्पायरलिंग हो जाएगी या ट्विनिंग हो जाएगी इस तरीके से, जिस पे चढ़ेगा उसी पे स्पायरलिंग या ट्विनिंग कर लेगा। इस तरीके के मूवमेंट को न्यूटेशन कहते हैं, ठीक है। नेस्टिक मूवमेंट की बात करें, these movement occur due to difference in the rate growth rate. ये जैसा कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे क्या हुआ, ग्रोथ रेट ज़्यादा था तो सीधा था, और यहाँ ज़्यादा ग्रोथ रेट बढ़ गया तो ये मुड़ गया इस तरीके से, ठीक है। तो ग्रोथ रेट जब, अ, ज़्यादा हो जाएगा तो ये मुड़ जाएगा। टू अपोजिट सरफेस पे प्लांट के ऑर्गन की। When the movement occurs due to faster growth on the upper surface of the organ, ठीक है। अगर अपर सरफेस क्या हो, अपर सरफेस पे मतलब ऊपर वाले सरफेस पे, when the movement occurs due to faster growth, movement क्या हो, फास्टर ग्रोथ की वजह से हो अपर सरफेस पे, तो उसको हम एपीनेस्टिक मूवमेंट कहते हैं। जब मैं आपको अभी हार्मोन्स में पढ़ा रही थी तो वहाँ मैंने बताया था एपीनेस्टिक मूवमेंट मतलब, तो एपीनेस्टिक मूवमेंट क्या होता है टॉपिक में, जब प्लांट का ग्रोथ अपर सरफेस पे फास्टर हो तो उस तरीके के मूवमेंट को एपीनेस्टिक मूवमेंट कहते हैं। जब लोअर सरफेस पे क्या हो, लोअर सरफेस पे when the lower surface of the growing organ, जब मूवमेंट लोअर सरफेस पे ज़्यादा हो तो उसको क्या कहते हैं, हाइपोनेस्टिक मूवमेंट। तो आपको एपीनेस्टिक मूवमेंट और हाइपोनेस्टिक मूवमेंट समझ में आ गया होगा।
जब ऑर्गन के अपर वाले, ऊपर वाले सरफेस पे मूवमेंट ज़्यादा हो तो उसको हम कहेंगे एपिनेस्टिक मूवमेंट, और जब लोअर सरफेस पे मूवमेंट ज़्यादा हो तो उसको हम कहेंगे हाइपेनेस्टिक मूवमेंट। एग्जाम्पल क्या है, opening of floral blood, sorry buds, floral buds की ओपनिंग, ठीक है। Circinately coiled leaves are good example of nastic movement. इस तरीके की कॉइलिंग वाले जो सर्सिनेट कॉइलिंग जिनमें पाई जाती है प्लांट में, वो अच्छे एग्जाम्पल हैं किसके, इस तरीके के फ्लावर, अ, नेस्टिक मूवमेंट के, ठीक है। तो कर्वेचर एंड ग्रोथ भी समझ में आ गया। थर्ड हम पढ़ेंगे इसका वेरिएशन मूवमेंट। वेरिएशन मूवमेंट क्या होता है, ठीक है, इस तरीके का वेरिएशन मूवमेंट। यहाँ पे देख रहे हैं प्लांट ऐसा ग्रो कर रहा था, यहाँ पे ऐसा हो गया, पहले ऐसे था, ठीक है, फिर ये लीफ आई, इधर ऐसे हो गया, फिर ऐसे हो जाए। इस तरीके के मूवमेंट को क्या कहते हैं हम लोग, वेरिएशन। वेरिएट कर करके, कहीं पे सीधा है, कहीं टेढ़ा है, कहीं सीधा है, कहीं टेढ़ा है, इस तरीके का। Periodic variation in the turgidity of the cell of an organ. Cell में क्या पाई जाती है, टर्जिड होते हैं, सेल टर्जिड होते हैं, ठीक है। तो सेल की टर्जिडिटी में जब वेरिएशन पाया जाता है तो इस तरीके का एग्जाम्पल देखा जाता है कि वेरिएशन मूवमेंट उसमें पाया जाता है। बेस्ट एग्जाम्पल इसका है इंडियन टेलीग्राफ प्लांट, जिसको कि डेस्मोडियम गायरेंस भी कहते हैं। Variation movement Desmodium gyrans Indian telegraph plant में देखा जाता है। Where up and down movements of their two lateral leaflets occur in rhythmic manner. Up down up down movement, इस तरीके से अप डाउन मूवमेंट इनमें होगा, ठीक है, रिदमिक मैनर में, एक रिदम में, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, जैसे दिन रात दिन रात, एक रिदमिक मूवमेंट है, उसी तरीके से ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस तरीके से रिदमिक मूवमेंट होगा। These leaflet periodically drop down and rise up. इनकी लीफलेट क्या होंगी, पीरियोडिकली नीचे होंगी ऊपर हो जाएँगे, नीचे होंगी ऊपर हो जाएँगे। ऐसा क्यों होता है? Presence of large thin walled motor cells basis of leaflet. Leaflet की बेसिस पे क्या होती हैं, मोटर सेल प्रेजेंट होती हैं, थिन वॉल्ड पतली मोटर सेल प्रेजेंट होती है जो इसमें हेल्प करती हैं। When these cell lose water into neighbouring cell, जब ये पानी लूज कर देते हैं, टर्जिड होती हैं, यानी कि पानी भरा रहेगा तब ये टर्जिड रहेंगी। आप सबने पढ़ा होगा वो मूवमेंट, अ, आपका किसमिस वाला, यानी कि जो रेजिन होता है उसमें पानी में जब रहता है तो क्या होता है, टर्जिड रहता है, स्वेल रहता है। तो लीफलेट जब नेबरिंग सेल में क्या होगा, जब ये वाटर लूज कर देंगी तो कोलैप्स कर जाएँगी, मतलब पत-, छोटी हो जाएँगी, और, अ, लीफलेट क्या हो जाएगा, ड्रॉप डाउन हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। व्हेन दे रीगेन वाटर, जब वाटर इनमें आ जाएगा फिर से, तो ये क्या हो जाएँगे, टर्जिड हो जाएँगी, और फिर से वो क्या होगा, ऊपर उठ जाएगा। इस तरीके से मूवमेंट होगा। पानी इसमें देखिए पहले क्या था, ऐसे सीधा था, टर्जिड है, पानी इसमें पूरा भरा हुआ, पानी को लूज कर दिया तो इस तरीके से क्या होगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो अपर बिलो मूवमेंट इस तरीके से होता है, और इस तरीके के मूवमेंट को हम कहते हैं वेरिएशन मूवमेंट। और ये स्पॉन्टेनियसली होता है, ऑटोनॉमिक मूवमेंट होता है। अब आप आगल, सॉरी अलग से कुछ लाइट नहीं देना पड़ रहा है, टेम्परेचर नहीं देना पड़ रहा है, ठीक है। तो होपफुली आपको ये तीनों एक बार मैं और रिवाइज कर देती हूँ। आपका ऑटोनॉमिक मूवमेंट हमने पढ़ा, movement and locomotion, movement of locomotion हमने पढ़ा जहाँ पूरी बॉडी मूवमेंट करती है, ग्रोथ एंड कर्वेचर पढ़ा जहाँ बॉडी का एक पार्ट मूव करता है, उसमें भी हमने न्यूटेशन और नेस्टिक मूवमेंट पढ़ा। फिर हमने देखा आपका वेरिएशन मूवमेंट, वेरिएशन मूवमेंट में हमने देखा कि किस तरीके से स्टेम या लीफ एक जगह पे ऊपर एक जगह नीचे है, इस तरीके के मूवमेंट को कहते हैं डेस्मो, डेस्मो, आपका ये डेस्मोडियम गायरेंस इंडियन टेलीग्राफ प्लांट में देखा इसको जाता है, ठीक है। अब हम जो पढ़ने वाले हैं वो आपका पढ़ने वाला है पैराटोनिक या इंड्यूस्ड मूवमेंट, ठीक है, पैराटोनिक या इंड्यूस्ड मूवमेंट, ठीक है, जिसमें पहला चीज हम पढ़ेंगे पैराटोनिक या इंड्यूस्ड मूवमेंट का ऊपर मैंने डेफिनेशन दे दिया है कि इसमें क्या होगी, एक्सटर्नल आपको स्टिमुलाई देनी पड़ेगी, एक्सटर्नल कुछ टेम्परेचर, लाइट, ये सब देना पड़ेगा, ठीक है। इसमें पहला हम पढ़ेंगे ट्रॉपिक मूवमेंट, ट्रॉपिक टैक्टिक, ये सब है तीन टाइप। तो हम पहला पढ़ेंगे ट्रॉपिक मूवमेंट। ट्रॉपिक मूवमेंट में क्या होता है, growth movement which occur in response to unidirectional external stimuli, कि इस तरीके के उसमें क्या होगा कि इस तरीके से यूनिडायरेक्शनल, एक डायरेक्शन से लाइट आएगी, ठीक है। Result in positioning of the plant direction, light आएगी तो आपने पढ़ा था, आ, क्या ऑक्सिन, ऑक्सिन में क्या होता है, जब लाइट एक तरफ पड़ रही थी तो कर्वेचर बन जा रहा था, तो ये मूवमेंट हुआ ना प्लांट का, तो इस तरीके से मूवमेंट होगा, पोजिशनिंग प्लांट के पोजीशन में चेंज होगा, इस तरीके के मूवमेंट को ट्रॉपिक मूवमेंट कहेंगे। चार तरीके के होते हैं, फोटोट्रॉपिक मतलब लाइट से रिलेटेड होंगे, जियोट्रॉपिक मतलब ग्रेविटी से रिलेटेड, हाइड्रोट्रॉपिक मतलब वाटर से, और कीमोट्रॉपिज्म मतलब केमिकल से रिलेटेड। फोटोट्रॉपिज्म में क्या होता है, फोटोट्रॉपिज्म जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे कि सन की लाइट इस तरफ पड़ रही है तो ये प्लांट इसी तरफ ऐसे झुक जा रहा है, इस मूवमेंट को क्या कहते हैं, फोटोट्रॉपिज्म, ठीक है। दीज कर्वेचर मूवमेंट्स अकर, ये कब होता है, जब प्लांट को आर्टिफिशियल या नेचुरल लाइट, लाइट दी जाती है केवल एक डायरेक्शन में, एक डायरेक्शन में दी जाती है, तो इस तरीके के मूवमेंट को फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं। यहाँ पे stem which generally show a curvature toward, toward नहीं होगा, टुवर्ड, ठीक है, toward the source of light. यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे जब लाइट जिस तरफ पड़ेगी उसी तरफ मूवमेंट होगा, इस तरीके के मूवमेंट को हम क्या कहते हैं, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक, मतलब पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखा रहे हैं, जिस तरफ लाइट पड़ रही है उसी तरफ मूव कर जा रहे हैं, तो इस तरीके के रिस्पॉन्स को कहेंगे positively phototropic. Roots which grow away from the source of light, और रूट क्या है, यहाँ से दूर है, अगर ये प्लांट का स्टेम है तो ये लाइट की तरफ मूव कर रहा है, लेकिन रूट यहाँ से दूर है, तो ये क्या है, निगेटिवली फोटोट्रॉपिक, मतलब ये लाइट के दिशा में नहीं रिस्पॉन्स कर रही है, लाइट से अपोजिट डायरेक्शन में रिस्पॉन्स कर रही है, इस वजह से इनको क्या कहा जाएगा, निगेटिवली फोटोट्रॉपिक, मतलब लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में है, और जो लाइट के डायरेक्शन में है जैसे कि स्टेम लीव्स, तो उसको कह रहे हैं पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक। तो होपफुली आपको फोटोट्रॉपिज्म समझ में आया होगा। अब ऐसे ही कॉन्सेप्ट है जियोट्रॉपिज्म का। जियोट्रॉपिज्म का मतलब होता है growth movement induced by stimulus of gravity, जहाँ पे ग्रेविटी के रिस्पॉन्स में, जैसे आपकी रूट, रूट किस तरफ, अर्थ, अर्थ में ग्रेविटी पाई जा रही है तो रूट क्या है, ग्रेविटी की तरफ जा रहे हैं, और प्लांट का स्टेम क्या है, ऊपर जा रहा है, मतलब ग्रेविटी से दूर जा रहा है, ठीक है। तो इसमें स्टिमुलस किसका होगा, ग्रेविटी का, ठीक है। Primary roots always grow downward the direction of gravity. तो प्राइमरी रूट क्या होते हैं, इसके डायरेक्शन में, रूट के डायरेक्शन, ग्रेविटी के डायरेक्शन में, जिस तरफ ग्रेविटी है उसी तरफ मूव करेंगे, ठीक है। और इसी वजह से इनको पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक कहा जाता है। जबकि जो सूट है, सूट क्या है, निगेटिवली जियोट्रॉपिक है, क्योंकि ये ग्रेविटी के अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ रहा है। सेब जो गिर रहा था वो ग्रेविटी की वजह से गिर रहा था, मतलब ग्रेविटी की डायरेक्शन में गिर रहा था, तो रूट क्या है उसी तरीके से नीचे जा रहे हैं। बस जस्ट मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ। और शूट क्या है, यानी कि जो स्टेम वगैरह प्लांट का, वो धरती से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो वो क्या हो गया आपका निगेटिवली जियोट्रॉपिक। तो फोटोट्रॉपिक में पॉजिटिवली और निगेटिवली है, वहाँ पे रूट क्या था, निगेटिव डायरेक्शन में था, यहाँ रूट पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो दोनों में डिफरेंस आपको याद रहना चाहिए, आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ठीक है। यहाँ वहाँ पे ग्रेविटी नहीं थी, वहाँ लाइट, लाइट के डायरेक्शन में मूवमेंट है, तो स्टेम या सूट क्या है, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक थे। यहाँ रूट क्या है, ग्रेविटी के डायरेक्शन में, तो यहाँ रूट पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है, ठीक है। सेकेंडरी रूट और लेटरल रूट, इसके बाद जो सेकेंडरी और लेटरल रूट निकलते हैं ये वीकर होते हैं रिस्पॉन्स टू ग्रेविटी, ग्रेविटी के रिस्पॉन्स में। इसी वजह से और एक टर्म आप पढ़ेंगे डाइजियोट्रॉपिक, वो समझाने के लिए यहाँ बताया गया है कि यहाँ पे रूट इस तरीके से प्राइमरी और सेकेंडरी भी निकलेंगे इस तरीके से। तो जो सेकेंडरी लेटरल रूट या शूट होते हैं वीकर रिस्पॉन्स शो करते हैं ग्रेविटी की में, मतलब ग्रेविटी की तरफ नहीं आएँगे, उस, उसका, उससे रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दिखाते हैं, ठीक है। The take up position at an angle of gravitation stimulus, तो एक ग्रेविटेशन स्टिमुलस पे ये क्या करते हैं, एंगल पे ये ग्रो होने लगते हैं। इस तरीके के प्रोसेस को क्या कहते हैं, डाईजियोट्रॉपिक, डाईजियोट्रॉपिक, ठीक है। हाइड्रोट्रॉपिज्म ग्रोथ क्या होता है, जब यहाँ पे देखिए ये जियोट्रॉपिज्म का है, ये ग्रेविटी के तरफ काम कर रहा है और ये ग्रेविटी से अगेंस्ट, तो ये पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है, ये पॉजिटिवली निगेटिवली जियोट्रॉपिक है, ठीक है। ये पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक और ये निगेटिवली जियोट्रॉपिक, ठीक। हाइड्रोट्रॉपिज्म क्या होगा कि जब प्लांट के response, water movement in response to unilateral stimulus of water is known as hydrotropism. जब वाटर के रिस्पॉन्स में यूनिलेटरल एक तरफ से वाटर के रिस्पॉन्स में काम करे उसको क्या कहते हैं, अ, आपका हाइड्रोट्रॉपिज्म। रूट क्या होता है, पॉजिटिवली हाइड्रोट्रॉपिक होता है, मतलब रूट क्या होगा, वाटर के रिस्पॉन्स में काम करता है, उसकी तरफ बढ़ता है, तो क्या है हाइड्रोट्रॉपिक कर्वेचर, जिस तरफ पानी ज़्यादा हुआ उसी तरफ मुड़ जाएगा इस तरीके से। तो प्लांट क्या है, प्लांट का रूट क्या है, पॉजिटिवली, अ, आपका हाइड्रोट्रॉपिक है और वहीं ऊपर वाले पार्ट क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। कीमोट्रोपिज्म की बात करें, जब केमिकल के रिस्पॉन्स में मूवमेंट हो यूनिलेटरल, यूनिलेटरल स्टिमुलस, हमेशा याद रखिएगा एक तरफ से पड़ेगा तो उसको क्या कहेंगे, केमिकल मूवमेंट इसे, ठीक है। इसका पॉलन ट्यूब जो है through style toward the ovary is an example of chemotropism. जो पॉलन ट्यूब है वो स्टाइल के थ्रू क्या होता है, ओवरी में जाता है। ये किसका एग्जाम्पल है, केमिकल। यहाँ पे केमिकल एक सिक्रीट होता है ओवरी में, इसी वजह से इस केमिकल से अट्रैक्ट होकर इस तरफ आता है। ये किसका एग्जाम्पल है, कीमोट्रोपिज्म का। तो मैंने विथ डायग्राम आपको सारी चीजें समझा रही हूँ, ठीक। तो आपको ट्रॉपिक मूवमेंट समझ में आ गया। अब हम देखेंगे टैक्टिक मूवमेंट। टैक्टिक मूवमेंट क्या होता है इसको हम समझेंगे। तो टैक्टिक मूवमेंट क्या होता है, टैक्टिक मूवमेंट में हम देखते हैं movement of locomotion which induced by some unidirectional, you यहाँ पे भी यूनिडायरेक्शनल एक्सटर्नल स्टिमुलाई होगी। Direction is control by direction of these stimulus. Direction का कंट्रोल किसके द्वारा होगा, जो स्टिमुलस का डायरेक्शन है, जिस तरफ स्टिमुलस का डायरेक्शन रहेगा उसी तरफ, ठीक है। तीन तरीके के, फोटोटैक्टिक, कीमोटैक्टिक और थर्मोटैक्टिक। फोटोटैक्टिक की बात करें तो फोटोटैक्टिक में क्या होता है, these tactic movement and response to unidirectional light, unidirectional light के रिस्पॉन्स में, ठीक है। ये देख सकते हैं जिस तरफ लाइट है उसी तरफ क्या हो रहा है, इनका मूवमेंट हो रहा है, और इधर जिस तरफ लाइट है उधर मूवमेंट, ठीक। एग्जाम्पल फ्री स्विमिंग एल्गी zoospore gametes when swim toward the diffused light are said to be positively phototactic. जब लाइट के डायरेक्शन में कहाँ जाएंगे, जिस तरफ लाइट जाएगी तो उनको पॉजिटिवली फोटोटैक्टिक, जब उससे दूर जाएंगे तो नेगेटिवली फोटोटैक्टिक, ठीक। कीमोटैक्टिक में क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट होता है कुछ केमिकल के रिस्पॉन्स में, जैसे मूवमेंट किसका, एंथेरोजॉइड का of bryophytes and pteridophytes toward egg due to chemicals. Chemicals की वजह से जो एंथेरोजॉइड्स होते हैं ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट के, वो एग की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। एग की तरफ ये मूव करेंगे एंथेरोजॉइड्स, और ये प्रोसेस क्या कहलाता है, कीमोटैक्टिक। थर्मोटैक्टिक का मतलब जब ला-, अ, टे-, सर्टेन टेम्परेचर के यूनिडायरेक्शनल सर्टेन टेम्परेचर, कुछ टेम्परेचर के रिस्पॉन्स में, जैसे rapid rotation of cytoplasmic movement in leaf of Vallisneria. Vallisneria की लीफ में जब इंक्रीज टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर बढ़ाया जाता है, तो साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट ज़्यादा होता है। Movement of algae from a colder to warmer place, ठीक है, कोल्डर, क्लॉडर नहीं कोल्डर, ठीक है, कोल्डर से वार्मर प्लेस की तरफ किसका मूवमेंट होता है, एल्गी का, ठीक। तो ये हो गए टैक्टिक मूवमेंट। अब हम पढ़ेंगे नेस्टिक मूवमेंट, ठीक है। नेस्टिक मूवमेंट क्या होता है, the movement can be due to change in turgor और चेंज इन ग्रोथ, ठीक है। किस पे टर्गर, आप सबको पता है टर्गर प्रेशर क्या होता है, जब वाटर पाया जाता है लीव्स में, वाटर पाया जाएगा तो वो टर्जिडिटी उसमें पाई जाती है, उसमें अगर कुछ चेंज होगा और ग्रोथ में कुछ चेंज होगा तो इस तरीके के मूवमेंट को नेस्टिक मूवमेंट कहते हैं। ये नेचर ऑफ स्टिमुलाई, पे डिपेंड करता है। तीन तरीके का होता है, निक्टीनेस्टिक, कीमोनेस्टी और सीज्मोनेस्टी। एक एक करके देखते हैं। निक्टीनेस्टी का मतलब क्या होता है? निक्टीनेस्टी का मतलब these movement of organ occur in response to day and light. ये किसके रिस्पॉन्स से होंगे? डे और लाइट के। डे के टाइम में लाइट पड़ती है तो टर्गर प्रेशर कुछ और होता है, और जब रात के टाइम में टर्गर प्रेशर कुछ और होता है, ठीक है, टर्जिडिटी से। तो इनको डे एंड नाइट या स्लीप नो स्लीप मूवमेंट भी कहते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? इस तरीके का मूवमेंट आप देखते हैं। Legume of acacia totuosa, day time में ये देखिए इसके लीव्स ओपन है, ठीक है, लेकिन लाइट टाइम नाइट के टाइम में क्या हो गया, बंद हो गए। छुई मुई आपने देखा है, छुई मुई, उसको आप टच करते हैं, अभी आप आएगा भी, टच करते हैं वो क्या होता है, बंद हो जाता है, खुला रहता है नॉर्मली और बंद हो जाता है। फोटोनेस्टिक की बात करें, दीज मूवमेंट क्या है, when induced change in light intensity. Photonastic movement कब होगा, जब लाइट की इंटेंसिटी में चेंज होगा। Flower of Oxalis portucola nicotiana, देखिए यहाँ पे कूलिंग डाउन में ये लीफ क्या है, बंद है, जैसे ही वार्मिंग अप हुआ ये लीफ खुल गई, ठीक है। यहाँ सेम एग्जाम्पल यहाँ पे भी है, ठीक है। थर्म थर्मोनेस्टिक का मतलब movement when induced change in temperature, temperature में चेंज हो, जैसे ट्यूलिप एंड सैफरन के ओपनिंग और क्लोजिंग चेंज होगा टेम्परेचर में तो ये क्लोज होंगे और खुलेंगे, ठीक है। ये तो बात हो गई किसकी, निक्टीनेस्टी की। कीमोनेस्टी की बात करें, मूवमेंट किसके रिस्पॉन्स में होगा, केमिकल के स्टिमुलस में। ये कीमोनेस्टी का है एग्जाम्पल, नॉर्मली ऐसे बंद है और जब केमिकल आया तो इस तरीके से खुल गए, ठीक है। Chemonastic movement example, strong chemonasty पाया जाता है किसमें, peripheral tentacles of sundew plant. Drosera के बारे में कैसे होते हैं, इंसेक्ट ईटिंग प्लांट होते हैं, इंसेक्टिवोर्स प्लांट होते हैं, ड्रोसेरा पेंटाटा के नाम से जाना जाता है। जब ऑर्गेनिक नाइट्रोजनस कंपाउंड इस पे आते हैं तो इसकी लीफ क्या हो जाती है, खुल जाती है। सीज्मोनेस्टी क्या होता है, टच के रिस्पॉन्स में, टच, जैसे कि इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, मिमोसा पुडिका। मिमोसा पुडिका किसको कहते हैं, छुई मुई के प्लांट को कहते हैं। जब उसको आप टच करेंगे तो वो खुल जाता है, बंद हो जाता है, नॉर्मली खुला रहता है, ठीक है। उसी तरीके से ये ड्रोसेरा या नेपेंथीस की बात करें तो इसके अंदर जब नाइट्रोजनस प्लांट जाता है, इसमें टर्जिडिटी में चेंज होगी तो ये खुल जाएगा। तो होपफुली आपको मूवमेंट समझ में आ गया हो कि मूवमेंट क्या है, ठीक है। तो बेसिकली हमें स्पॉन्टेनियस ऑटोनॉमिक मूवमेंट पढ़ना था, जिसमें हमने तीन टाइप पढ़े, ठीक है। और फिर हमें पढ़ना था आपका, सॉरी फॉर दैट, आपका मूवमेंट में ही हमें क्या पढ़ना था, इंड्यूस्ड या पैराटोनिक मूवमेंट, उसमें भी तीन टाइप के थे, सबके हमने टाइप कवर कर लिए। आपको सारी एक एक टर्म समझ में आ गए होंगे। इसके बाद भी अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप बता सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.